Gajar ka halwa एक ऐसी चीज़ है जो हर किसी को पसंद आती है, चाहे बच्चा बड़े किसी को भी पसंद आती है। और जब ये शादी में मिलता है तो अपन को सबको ये लगता है यार ये तो खाना ही चाहिए, क्योंकि बहुत टेस्टी होता है। तो आज हम हलवाई स्टाइल Gajar ka halwa बनाने वाले हैं। आज हम Gajar ka halwa बनाने वाले हैं। ये फास्ट में भी आप खा सकते हैं और कभी भी बना सकते हैं, पर विंटर में ये रेड वाली गाजर आती है। वैसे नॉर्मल ऑरेंज वाली गाजर आपको मिल जाएंगी, पर इनका टेस्ट थोड़ा अलग रहता है। तो Gajar ka halwa इन्हीं गाजर से बना है और गाजर हमेशा थोड़ी सी मोटी लें क्योंकि आपको ग्रेट करने में आसानी रहेगी। Gajar ka halwa बहुत तरीके से बन सकता है। मिक्सी में इसको काट के पीस के भी बना सकते हैं, वो भी ये जल्दी से बन जाता है इंस्टेंट। और आप कुकर में भी इनको काट के बॉईल करके बना सकते हैं। पर आज हम हलवा बनाने वाले हैं जो कि हलवाई लोग जैसे बनाते हैं, हम इसको ग्रेट करके कढ़ाई में बनाएंगे प्रॉपर तरीके से जैसे हलवाई लोग बनाते हैं। तो वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियो को एंड तक देखना। और अगर वीडियो आपको पसंद आए तो दूसरों के साथ शेयर करना और कमेंट में हमें ज़रूर बताना आपकी आपको ये गाजर के हलवा की रेसिपी कैसी लगी। तो वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हमने ये गाजर लिए, 1 kg गाजर, 1 किलो गाजर लिए। तो अब हमने इसको छील के और धो के रखा है। हम इसको ग्रेट करेंगे एक ग्रेटर की हेल्प से। हमने ये ऐसा ग्रेटर लिया, ये ग्रेटर सबके पास होता है, ऐसा नहीं किसी के पास नहीं है, सबके पास होता है। अगर आपको जल्दी में बनाना हो तो कुकर में बना सकते हैं, मिक्सी में पीस के बना सकते हैं, पर हम आपको यही बोलेंगे आपको हलवाई स्टाइल Gajar ka halwa चाहिए तो जैसे हम बना रहे हैं आप वैसे ही स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें। तो हमने ये गाजर ली है, गाजर को हम ग्रेट कर लेंगे। गाजर को अच्छे से ग्रेट कर लिया, आप इसी तरीके से ग्रेट कर लें। तो और जब हम इसको हलवे को बनाएंगे उसके लिए आप या तो नॉन स्टिक कढ़ाई लें या सिल्वर की कढ़ाई लें। आप ना आयरन वाली कढ़ाई में नहीं बनाएं, उससे क्या इसका कलर चेंज हो जाएगा, काला पड़ जाएगा हलवा। तो हमेशा नॉन स्टिक में बनाएं या सिल्वर वाली कढ़ाई बनाएं। तो हम हलवा बनाना स्टार्ट कर। तो हमने गैस पे ये सिल्वर वाली कढ़ाई रखी है, तो हम इसमें आधा लीटर फुल फैट दूध ऐड करेंगे और इसमें एक बॉयल आने देंगे।
आपके पास घर में जो दूध आता है गाय का या भैंस का, तो गाय का दूध हो तो आप मलाई के साथ ही उसको ऐड कर दें। पर अब क्या होगा, यूज करें भारी तले वाली, उससे क्या चीज़ें नीचे लगती नहीं है, इसलिए हमने ये बड़ी कढ़ाई यूज की है। चलाने में भी आसानी होती है और नीचे लगती नहीं है चीज़ें। तो आप हमेशा हैवी कढ़ाई यूज करें। और दूध में अच्छे से बॉईल आ गया है, तो अब इसमें जो हमने गाजर ग्रेट करके रखी है उसको ऐड कर देंगे। आप इस प्रोसेस से और स्टेप बाय स्टेप बनाएंगे ना हलवा, तो एकदम मार्केट जैसा बनेगा। आप कोई नहीं पहचान पाएगा कि आपने ये घर में बनाया मार्केट से लेके आए हैं। बहुत टेस्टी बनता है। और गैस को हम मीडियम फ्लेम पे कर देंगे और इसको ढक के रख देंगे, जिससे कि उसके बाद हम आपको 10 मिनट बाद दिखाते हैं। 10 मिनट में बीच बीच में आप एक बार चेक करते रहे कहीं बीच नीचे लग तो नहीं रहा है। हमने वैसे गैस को मीडियम कर दिया है। 10 मिनट हो गए तो हमने इसका ढक्कन हटा दिया है और गाजर दूध में अच्छे से बॉईल हो गई है, आप देख सकते हैं आराम से गर्म है। अभी इसको हम इसी में और भुनने देंगे, जिससे गाजर का जो भी पानी होगा तो वो भी जल जाएगा। तो हम इसको थोड़ी देर के लिए और ढक के रख देते हैं, तो एकदम ये गाढ़ा हो जाएगा। उसके बाद इसमें हम चीज़ें ऐड करेंगे। अब दूध सारा जल चुका है और गाजर का जो पानी निकला था वो भी सारा जल गया। अब इसमें हम 200 ग्राम के करीब चीनी ऐड करेंगे। आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हो तो ज़्यादा ऐड करें। लाना है, आप चाहो तो आपको जल्दी है तो हाई पे भी कर सकते हैं, पर अभी हम इसको मीडियम पे कर रहे हैं। अब इस टाइम इसमें हम 2 चम्मच देसी घी ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं चीनी अच्छे से घुल गई है। अब इसमें हम क्या करेंगे, इसमें 1 चम्मच इलायची पाउडर ऐड करेंगे। हमने इलायची पाउडर घर में पीसा है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो आप हमें कमेंट में बता दें। और व्रत की भी बहुत सारी रेसिपी ऐसी हैं जो मेरे चैनल पे हैं, आप देख के बना सकते हैं। जो भी रेसिपी हम बताते हैं बहुत इजी वाली रेसिपी बताते हैं, आप आराम से बना सकते हैं। बस इसको मेहनत सिर्फ ग्रेट करने में लगती है, अदरवाइज गाजर का हलवा बहुत जल्दी बन जाता है। और इस तरीके से आप बनाएंगे तो काफ़ी टेस्टी बनेगा। हमने 2 चम्मच इसमें घी ऐड किया था, अभी हम और घी ऐड करेंगे। अब इसमें हम चीनी अच्छे से घुल गई है। हमने 200 ग्राम मावा लिया है, जिसे खोआ भी बोलते हैं, वो हम इसमें ऐड करेंगे। ग्रेट नहीं करना है, इसी तरीके से इसमें मिलाना है जैसे हलवाई लोग मिलाते हैं। बीच बीच में मोटा मोटा इसका टुकड़ा आता है तो काफ़ी टेस्टी लगता है। अब इसको हम इसी में भूनेंगे थोड़ी देर, क्योंकि मावा पहले से भुना हुआ होता है, इसमें हम इसलिए भूनेंगे। अच्छी लगे तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और रेसिपी कैसी लगी। सब्सक्राइब ज़रूर करें और साइड में बेल आइकन का बटन भी दिया है तो उसको भी प्रेस करें, जिससे आपको मेरे वीडियो की नई नई नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो आप इस तरीके से हलवा ज़रूर बनाएं। खोआ आप जैसे अच्छे से भुना हुआ नहीं है तो हल्का सा आप भून सकते हैं, वैसे भूनने की ज़रूरत नहीं होती, जब हम इसमें हलवे में डालते हैं ऑलरेडी उसमें भुन जाता है। पर आप चेक करके ही मावा लें, जो भी मावा आप मार्केट से लेकर आओ चेक करके लें, क्योंकि काफ़ी दिन का होता है वो खट्टा हो जाता है तो आपका उससे हलवा ख़राब हो जाएगा, इसलिए फ्रेश मावा ही यूज करें। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल मार्केट जैसा बना है, आपको पास से दिखाते हैं, बिल्कुल मार्केट जैसा बना है। अब इसमें हम थोड़े से ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। पहले तो हम इसमें घी ऐड करेंगे। हमने 4 चम्मच घी और ऐड किया है। और मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, हाँ, क्योंकि हम मीठा कम खाते हैं इसलिए हमने 200 ग्राम से थोड़ा सा कम ही चीनी ऐड की है, पूरी 200 ग्राम ऐड नहीं की है। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप 250 ग्राम चीनी ऐड कर सकते हैं। और क्योंकि मावा भी थोड़ा सा हल्का मीठा रहता है तो चीनी आप अपने हिसाब से करें। मैं इसलिए बार बार हर छोटी छोटी चीज़ आपको बोलती रहती हूँ, नहीं तो आप कहोगे कि आप मुझे बताया नहीं। तो आप हलवा बिल्कुल परफेक्ट बन गया है, बिल्कुल ड्राई भी हो गया अच्छे से। और आप इसका कलर देख सकते हैं, बिल्कुल मार्केट जैसा कलर आया है। इसमें हमने कोई कलर ऐड नहीं किया है, कुछ भी नहीं, बिल्कुल मार्केट जैसा बना है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें, आप व्रत में भी इसको खा सकते हैं। अब इसमें हम थोड़े से ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। हमने चॉप करके काजू और बादाम लिए, तो पहले हम थोड़े से बादाम को ऐड करेंगे और थोड़े से काजू ऐड करेंगे। हमने छोटे छोटे टुकड़ों में इनको काट लिया है काजू को। इससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। अगर आपको नहीं डालना तो आप नहीं डालें, कोई स्किप भी कर सकते हैं, पर हम कहेंगे डालेंगे तो टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। हम इसमें कोकोनट ऐड नहीं कर रहे हैं, आपको कोकोनट पसंद है तो आप ऐड कर सकते हैं, क्योंकि मेरे यहाँ कोकोनट इसमें हलवे में कोई खाना पसंद नहीं करता, इसलिए मैं ऐड नहीं कर रही हूँ। अगर आपको पसंद है तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब बिल्कुल मार्केट जैसा बना, आप देख सकते हैं, कलर टेक्सचर बिल्कुल परफेक्ट बना है। तो हम इसकी मात्र ये 20 मिनट में हलवा बन के रेडी हुआ है।
ज़्यादा मेहनत नहीं है, बस मेहनत ग्रेट करने की है। आप बाकी तो आप आराम से इसको हलवे को बना सकते हैं, चलते फिरते हलवा बन जाता, आपको पता भी नहीं चलेगा। बस बीच बीच में एक बार चेक करना पड़ता है। अब हम इसकी प्लेटिंग करते हैं। तो आप देख सकते हैं Gajar ka halwa कितना अच्छा बना। हम पास से आपको दिखाते हैं, बिल्कुल मार्केट जैसा बना। आप हमें कमेंट में ज़रूर बताना। और अब इसके ऊपर हम थोड़े से ड्राई फ्रूट से गार्निश कर देते हैं। हमने बारीक चॉप करके ड्राई फ्रूट रखे हैं।